आज है 6 मई 2022। मई के माह में किसान साथी जो अपने अमरूद पर सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं उनकी कटिंग शुरू कर देते हैं। आज यहाँ पर इस बात की चर्चा नहीं करेंगे कि कटिंग से पहले क्या तैयारी होती है। मुझे उम्मीद है कि सभी भाइयों ने फरवरी में अपना पानी बंद कर दिया होगा, उनमें खोरा लगाया होगा और उनके पत्ते लगभग गिर चुके होंगे। अगर पत्ते नहीं गिरे होंगे तो उन लोगों ने यूरिया का स्प्रे भी किया होगा और अब कटिंग का समय आ गया है जो स्थान स्थान के हिसाब से बदलता रहता है। कुछ लोग मई के एक मई से कटिंग शुरू कर देते हैं और कुछ लोग पंद्रह मई तक कटिंग करते हैं, पंद्रह मई के बाद भी करते हैं। किसान साथियों, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि हमें कटिंग से क्या फ़ायदा होता है। कटिंग से नई शाखाएं निकलती हैं। सबको पता है कि जो पिछले वर्ष जिस शाखा पर अमरूद आया था और वो बहुत बढ़ चुकी है, जैसे ये शाखा है, तो इस पर जो यहाँ से नई शाखाएं निकलेंगी उन पर ही फल आएगा, इससे पहले वाली पर नहीं आएगा। तो हम इनकी कटिंग करते हैं। ये हुई पहली चीज़ कि वो बहुत जो बढ़ चुकी है शाखा उससे हमें अधिक फ़ायदा नहीं होगा और हमें उसकी थोड़ी कटिंग कर देनी चाहिए। कटिंग कितनी करनी चाहिए ये उस बात पर निर्भर है कि आपके पौधे कितनी सघनता से लगे हुए हैं। अगर आपके पौधे बहुत अधिक सघनता से हैं तो आपको बहुत कटिंग करनी पड़ेगी। जैसे कि ये शाखा है, ये पिछले वर्ष की शाखा है, तो ये कटिंग मैंने यहाँ सितंबर में की थी। ये मेरा पौधा सितंबर 2020 में लगाया था मैंने और पिछले वर्ष सितंबर में मैंने यहाँ से कटिंग की थी। और आज मेरा जो कैनोपी का है अंतिम भाग है वो पूरा होगा, इसके बाद मेरी कैनोपी तैयार हो जाएगी। मैंने ये देखिए इस शाखा में से ये भी निकल गई थी शाखाएं और यहाँ पर आपको कुछ फूल भी नज़र आ रहे होंगे। ये काफ़ी फूल मैंने तुड़वा दिए थे, लगभग 20 दिन पहले काफ़ी तुड़वा दिए थे, क्योंकि मैं इनमें से सर्दी की फसल लेना चाहता हूँ। उसका एक कारण है कि <clears throat> मुझे इसमें एक तो अपनी कैनोपी की अंतिम कटिंग करनी थी कि इसके बाद मेरी कैनोपी पूरी हो जाएगी और दूसरा मेरी सर्दियों की फसल आएगी, इसलिए मैंने बरसात की फसल लेना इसमें उचित नहीं समझा। दूसरा कारण ये था, इन 60 पौधों में से 20 पौधे मेरे 2019 के हैं, जून के लगाए हुए, और 40 पौधे सितंबर 2020 में लगाए थे। तो उन सबको अब एक साथ लाने का यही कारण था।
अब देखिए मैं इसकी कटिंग करता हूँ, ये कितनी अच्छी शाखाएं हो गई। कटिंग के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आपकी शाखा पकी हुई होनी चाहिए। ये मेरी सितंबर की कटिंग थी, यहाँ से मैंने ये दो शाखाएं रखी थी कि मैं कैनोपी बनाना चाहता था। आप देखिए कितना खुला हुआ पौधा है। तो चूँकि ये मेरा जो डिस्टेंस है ये 10 बाई 10 पर है, तो मैं इसको यहाँ से कटिंग करूँगा, इसको इस प्रकार। ये जो कच्ची है इसको हटा दूँगा और इसको मैं यहाँ से करूँगा। ये देखिए, तो ये मेरी जो है ना यहाँ तक मेरी कैनोपी बन गई। अब इसमें से जो कल्ले निकलेंगे उन पर फूल आएंगे, वो भी मैं दिखाऊंगा। ये देखिए, ये मेरी शाखा है। मैं छोटी इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि मेरे पौधे 10 बाई 10 पर हैं। अगर मैं इसे समझ लिए यहाँ से रख दूँ, इतनी दूरी से रख दूँ, तो आप देखिए कि अगले वर्ष इसका क्या हाल होगा। इसलिए ये ध्यान रखना है कि आपको ये बहुत छोटा रखना है और ये कट तिरछा लगाना है। ये देखिए, ये देखिए, और ये जो छोटे पौधे, ये जो टहनियाँ हैं, इनको आप हटा दीजिए। ये देखिए, अब मैं इसकी कटिंग कर दूँगा। नहीं नहीं, रिकॉर्ड करते चलो बस, अब फिर समझाऊंगा। इनमें ये देखिए, ये नए नए जो गुंडे हैं, जो नई शाखाएं हैं, ये यहाँ से चल पड़ी हैं। क्योंकि मौसम आ गया है अब थोड़ा। ये देखिए, इनको कट कर देंगे हम। ये बहुत बड़े नहीं रखेंगे हम। किसान साथियों, हर पौधा जितना उसका फैलाव होगा उतना ही फल देगा। ये भी ध्यान रखना है कि अगर आपका पौधा 20 बाई 20 पर लगा हुआ है तो एक एकड़ में 110 पौधे हैं, तो लगभग एक पौधे पर एक से डेढ़ क्विंटल फल आता है। लेकिन वही अगर 10 बाई 10 पर हैं, साढ़े चार सौ हैं, तो आपका 25 से 30 किलो फल आएगा। औसतन उतना ही पड़ जाएगा। अब आप देखिए, ये पौधे की मेरी कैनोपी तैयार हो गई। ये इससे कम मैं इसे नहीं ले जाऊंगा कभी भी। जब यहाँ से निकलेंगे तो उन्हें फिर यहाँ से काटूंगा, और जो फिर अगले वर्ष ये थोड़ा और बढ़ेगा, उससे अगले साल थोड़ा और बढ़ेगा, उससे अगले साल ये कैनोपी धीरे धीरे ऊपर आती जाएगी। जो यहाँ से शाखाएं निकलेंगी तो आप मानिए उनमें से मैं चयन करूँगा और यहाँ पर अगले साल वो शाखा इतनी बड़ी हो जाएगी तो उसे फिर यहाँ से कट कर दूँगा। तो लगभग चार चार इंच हर साल बढ़ती चली जाएगी और मेरे पौधे कभी भी बराबर की अवस्था में नहीं आएंगे। आप देखिए, कुछ पौधों की मैंने कटिंग की हुई है, इनकी ये पत्ते पड़े हुए हैं और इसमें सही ये रखना है, जितनी भी सूखी हुई शाखाएं हों उन सबको हटा दीजिए। गर्मी बहुत है, आप चाहें तो सी ओ सी तीन ग्राम प्रति लीटर का स्प्रे कर दें और चाहें तो न करें।
आइए एक पौधे की मैं और दिखाता हूँ आपको कटिंग। अब हमारे पौधे में छत्रक का निर्माण, जो छत्रक के लिए जो कटिंग होती है, ये तीसरी कटिंग थी सही तरीके से, ये पूरी हो चुकी है। इसके बाद केवल हम फल की लेने के लिए ही कटिंग किया करें। किसान साथियों, ये वे पौधे हैं जो डेढ़ से पौने दो वर्ष के हो चुके हैं। तो इनमें से आप ये उम्मीद मत करिए कि बहुत अधिक फल आएगा, लेकिन अगले साल से ये भरपूर आपको फसल देंगे और मुझे उम्मीद है कि इस बार भी बहुत अच्छी फसल आएगी। लेकिन ये ध्यान रखना है कि दो वर्ष से छोटे पौधे में, दो वर्ष से छोटे पौधे में आपको ताव नहीं लगाना है, हमेशा दो वर्ष से बड़े पौधे में। इनमें पानी कभी बंद नहीं किया, चलता रहा। तो फरवरी के फूल आए इसमें, और फरवरी के फूल मैंने केवल एक काम किया कि उनको हाथ से तोड़वा दिया, चूँकि मेरा बाग छोटा था। सघन बागवानी तभी करें जब आपके पास समय बहुत हो। इसमें कटिंग बहुत करनी पड़ेगी, साल में दो बार कटिंग करनी पड़ेगी आपको, इसमें थिनिंग भी करनी पड़ेगी और आपको बहुत कार्य करने पड़ेंगे। इसलिए ये निर्णय बहुत सोच समझ कर लें। किसान साथियों, ये थी मेरी प्रस्तुति कैनोपी का अंतिम भाग और सर्दियों के फसल की दो वर्ष से छोटे पौधों की तैयारी। कैसा लगा आप कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।